नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आज सुबह जब पाकिस्तान के लोगों ने अपने न्यूज़ चैनल खोलकर देखे तो सभी के होश उड़े रह गए। इसका कारण यह था कि पाकिस्तान की हर एक मीडिया न्यूज़ चैनल पर हड़कंप मचा हुआ था। हड़कंप यह था कि कुछ ही घंटों पहले खबर निकलकर सामने आई कि भारत की तीन मिसाइलें मिसफायर कर गई हैं, मतलब वो रास्ते से भटक गई हैं। और ये खबर सुनकर न सिर्फ पाकिस्तान की जनता और मीडिया बल्कि पाकिस्तान के जो बड़े-बड़े जनरल हैं, जो 25-30 स्टार अपनी छाती पर लगाए घूमते हैं, उनके भी पसीने छूट रहे थे। और यकीन मानिए, पसीने छूटना लाजमी था, क्योंकि अब से एक साल पहले ऐसी ही घटना इनके साथ हुई थी जब भारत की एक ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर कर गई थी पाकिस्तानी सीमा के पास, और वो मिसफायर हुई ब्रह्मोस भी लगभग आधा पाकिस्तान पार करके रावलपिंडी के करीब जाकर गिरी थी। और उस समय पूरी दुनिया में पाकिस्तान की थूथू हुई थी, क्योंकि पूरी दुनिया यही सवाल कर रही थी कि पाकिस्तान अपनी सेना पर हर साल 12-13 अरब डॉलर खर्च करता है अपनी जनता का पेट काट कर, क्योंकि इनकी जनता तो भूखों मर रही है, उनका ख्याल नहीं करते, सिर्फ अपनी सेना को सुधारने के लिए 12-13 बिलियन डॉलर खर्च करते हैं। और उसके बाद भी ये हाल है कि एक मिसफायर ब्रह्मोस मिसाइल को ट्रैक नहीं कर पाए, और वो ब्रह्मोस मिसाइल पाकिस्तान के तमाम सुरक्षा कवच, तमाम डिफेंस सिस्टम और रडार को चकमा देते हुए पाकिस्तान के अंदरूनी इलाकों तक घुस गई थी। अब इन्हें डर ये लग रहा था कि एक साल बाद दोबारा फिर से इनके साथ यही घटना ना दोहरा दी जाए, क्योंकि शुरुआत में सिर्फ यही खबर निकलकर सामने आई थी कि भारतीय सेना पाकिस्तान की सीमा के पास राजस्थान में कहीं पर मिसाइलों का test कर रही थी और वो तीनों मिसाइलें मिसफायर करके कहीं पर चली गई हैं। खैर, कुछ घंटों के बाद पाकिस्तान की मीडिया और सरकार को यहाँ पर राहत की सांस मिली, क्योंकि खबर निकलकर सामने ये आई कि वो तीनों की तीनों मिसाइलें मिल गई हैं और वो राजस्थान में ही कहीं पर गिरी हैं। और ये test भारत की पोखरण रेंज में किया जा रहा था। और पाकिस्तान की किस्मत अच्छी है कि भारत जो ये तीन मिसाइलों का test कर रहा था ना, ये तीनों शॉर्ट रेंज मिसाइलें थी, मुश्किल से 25-30 किलोमीटर की इनकी रेंज थी। इसी वजह से पाकिस्तान में गिरने से बच गई, वरना पाकिस्तान की बेइज्जती दुनिया भर में फिर होती कि जी एक साल पहले आपके साथ सेम ऐसी ही घटना घटी थी, उसके बाद आपने 15 अरब डॉलर खर्च करे अपनी सेना पर और हालात अब भी जस के तस ही हैं। खैर, अब आप में से कई लोग कहेंगे कि चलो पाकिस्तान की बात तो कर ली, अब अपनी सेना की बात भी कर लो कि आपकी तीन मिसाइलें मिसफायर हो गई। तो देखिए, इन तीनों ही मिसाइलों को test किया जा रहा था और test का मतलब यही होता है कि आप जो नए हथियार बना रहे हों उन्हें रियल टाइम फायर कर कर देखो कि वो अच्छे से काम कर रहे हैं या नहीं, और अगर उनमें कोई कमी निकलती है तो सुधार कर फिर test किया जाता है। और ये सिर्फ एक नॉर्मल सी घटना है, आपको यकीन नहीं आता तो आप दुनिया के किसी भी ताकतवर देश का गूगल पर नाम डालिए और उसके सामने मिसाइल मिसफायर लिख दीजिए, आपको हजारों यहाँ पर ऐसे इंसिडेंट मिल जाएंगे। और दूसरी बड़ी बात, आप ये भी तो सोचिए कि जो व्यक्ति मिसाइल बनाएगा वही test करेगा, और जो test करेगा तो दो चार मिसफायर भी होंगे। और अगर आप चाहते हो कि हमारी एक भी मिसाइल मिसफायर ना करे तो तरीका एक ही है कि मिसाइल बनाना छोड़ दो, दुनिया भर के अलग अलग देशों से मिसाइल खरीदना शुरू कर दो, क्योंकि अगर आप खुद मिसाइल नहीं बनाओगे तो ना तो test होगा और ना ही मिसफायर होगा। इसके अलावा भारतीय सेना ऑलरेडी इस मामले में इन्वेस्टिगेशन शुरू कर चुकी है। जो भी कमी निकलेगी हम उसे सही करेंगे, दोबारा फिर से test करेंगे और उसके बाद इसे सेना इस्तेमाल करेगी। ये एक नॉर्मल सा प्रोसीजर है। हालांकि इस पूरे मामले पर आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। Thank you very much for watching video.